वाइफ को लगता है कि उसके हस्बंड का अफेर चल रहा है तो एक लड़की को हायर करती है उसके हस्बंड को सिड्यूस कराने के लिए बात तब भी गड़ती है जब लड़की वाइफ से ही अपसेस्ट हो जाती है यही हमारी मुवी की स्टोरी लाइन है जिसका नाम है एक प्रस्ट्रीट है तो हमसे कहती है कि जो मैं करती हूं यह करने के लिए मुझे बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रगना पड़ता है लोग की फैंटेस्य में फुल्फिल करते हूं अगर वो मुझे टीचर की तरह देखते तो मैं टीचर की तरह बन जाती हूं अगर सेग् लेकर हमारे मूवी के लिए कुछ इस्टाबलिश करता है कैथरिन इंटरमसी और प्लेजर इसमें जादा इंटरेस्टेड नहीं है इसके बाद नेकसिन में कैथरिन का हस्बन जिसका नाम है डेविड याम से इंटरोडियोस होता है डेविड यूनिवेसिटी में एक प्रोफेसर है उसके स्टुडेंट्स वगिरा उसे बहुत पसंद करते हैं क्यांके हर स्टुडेंट से वो सही तरीके से गरेट کر पाता है आज डेविड का बर्थ टे है वो आज भी लेक्चर दे कर फ्लाइट से घर आने वाला है उसके students को मालू में कि आज डेविड का birthday है तो उसे कही बाहर लेकर जाने के लिए उसे पूछते हैं डेविड उन्हें मना कर देता है वो गहता है कि मेरी flight है और मुझे मेरी family के पास जाना है Catherine ने डेविड के लिए एक surprise birthday party और्गनेस की है Catherine और डेविड को एक बड़ा बेटा है जिसका नाम है Michael party में Michael अपनी girlfriend अना को लेकर आता है Catherine अपने बेटे को girlfriend के साथ देखका जरा uncomfortable होती है party में सब लोग डेविड का wait कर रहे है तब ये डेविड Catherine को call करता है उसे कहता है कि मेरी flight में सो चुकी है वो आज रात बहुत ही late घर आएगा ये जब call चल रहा था तो डेविड अपने एक student के साथ है ये हम देख सकते है Catherine सब लोग को कहती है कि आज डेविड नहीं आ पाएगा पर वो सब लोग को party continue करने के लिए कहती है रात में Catherine को नीन नहीं आती जब वो थोड़ी सी बहार आती है तब वहाँ उसे दिखता है कि माइकल की girlfriend अभी भी उसके पास ही है वो माइकल पर चिला थी है और कहती है कि तुमारी girlfriend यहां नहीं रह सकती है जब सुबा होती है तब हम देखते है कि डेविड घर पर आ चुका है डेविड Catherine से sorry कहता है Catherine बोलती है कि मेरी ही गलती है मुझे तुम्हें पहले ही बता देना चाहिए था डेविड को अपने बढ़े अच्छे नहीं लगते उसकी एज बढ़ती जा रहे है तो उसे अच्छा नहीं लगता Catherine ने डेविड के लिए एक स्कॉच की बोटल ऐस अ किफ लाई थी है वो एक्सपेक्ट करती है कि Catherine और डेविड आज राद ज़रा celebrate करें पर डेविड कहता है कि मुझे बहुत ही काम है वो लेट ही घर पर वापस आने वाला है Catherine फिर नोटिस करती है कि Michael की girlfriend घर गई ही नहीं थी वो बहुत ही चिर जाती है और Michael से कहती है कि ये क्या था तुम तुमारे girlfriend को रात पर घर नहीं रख सकते है माइकल कहता है कि मैंने डाइट से कहा था कोई भी प्रॉलम नहीं है Catherine Michael को protection यूज करने के लिए गए दिया इंडियन पैरेंट्स होते तो मार डालते है Catherine नीचे आती है और डेविड का फोन बज होता है वो जब चेक करती है तब वहाँ डेविड के साथ उसकी स्टूरंट का एक फोटो है और वहाँ लिका है कि थांक्स फॉर लास्ट नाइट Catherine को अफशक होता है Catherine को अफशक होता है कि शायद डेविड का अफेर चल रहा होगा उसे लगता है कि डेविड ने जान बुच कर फ्राइट मिस की थी एक रात Catherine और डेविड अपने फ्रेंड्स के साथ डिनर के लिए बाहर आते है यहाँ Catherine फ्रेशन अप होने के लिए वाश्रूम में जाती है तो यह वहाँ वाश्रूम में कोई रो रहा है Catherine को बुरा लगता है और जो कोई भी रो रहा है उसे वो टीशू बेपर देती है वाश्रूम से बाहर क्लोई आती है क्लोई कहती है कि आदमे बहुत ही घटिया होते है यानि कि अभी अभी उसका कोई ब्रेक अप हुआ है Catherine भी इसके लिए अगरी करती है उसे as a repay वो करना जाती है पर Catherine कहती है कि मुझे इसके ज़रूरत नहीं है तुम्हें इसे रख लो अपना डिनर कंटिनू करने के लिए फिर से Catherine नीचे आ जाती है क्लोई जब इनके डेबल के पास से जाती है तब Catherine के फ्रेंड को पता चल जाता है कि एक sex worker थी यह friend केता है कि जगा बहुत ही अच्छी है पर यहाँ यह सब चलता रहता है यहाँ पर अलग-अलग businessman conference विगरा के लिए आते है और sex workers के साथ मज़ा करते है फ्रेंड को यह चीज सही लगती है उससे लगता है पैसे देखकर सब कुछ अमारी needs complete हो जाती है और कोई emotional attachment भी नहीं रहती यहाँ हम डिनर पर देख सकते है कि डेविड एक waitress से बहुत ही अच्छे से बात कर रहा था कैथरीन को यह चीज खटकती है जब वो घर आते है तो कैथरीन डेविड से कहती है यह जो waitress थी क्या वो तुमें पसन आई तुम उसे flirt कर रहे थे डेविड कहता है कि मैं सिर्फ friendly था यह जो waitress वगिरा होते यहने लोग अच्छे से treat नहीं करते इसलिए मैं उनसे ज़रा अच्छे से बात करता हूँ अच्छे tips देता हूँ इसमें गलत क्या है क्या तुमने intentionally अपने flight मिस कर दी थी डेविड कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ मिस हो गए मैंने जान पुछ कर यह नहीं किया था इसके बाद next day क्यातरीन अपने काम पर है वो नीचे से Chloe को जाते होए नोटीस करती है क्यातरीन को पता है क्यातरीन के बात करती है क्यातरीन पर घंसे प्राइब को चीट कर रहा है वो चाहती है कि Chloe उसके husband को approach करे वो फिर क्या करता है यह सब कुछ Catherine को जानना है डेविड हमेशा एक cafe में जाता है तो वहाँ Chloe उसे मिल सकती है यह सब information Catherine उसे देती है जैसा Catherine ने कहा था वैसा है Chloe करती है वो डेविड से जाकर बात करती है इसके बाद Catherine और Chloe एक cafe में मिलते है Chloe फिर बताती है कि क्या हुआ था वो कहती है कि तुमने जैसे कहा था वैसे डेविड न्यूस पेपर पढ़ रहा था मैं उसके पास गए और उससे मैंने शुगर मांगे फिर हम बात करने लग गए उसने मुझे पूचा कि क्या मैं स्टुडेंट हू और बहुत ही फ्रेंडली वैसे मुझे से बात कर रहा था उसने मुझे से जादा फ्लर्ट वेगरा नहीं किया वो बहुत ही क्यूट है Catherine Chloe से बुचती है कि तुम जो एक काम करती हो ये कैसे कर पाती हो Chloe कहती है कि हर आदमी में एक अच्छा ही होती है ये ही अच्छा ही मैं ढूणने की कोशिश करती हूँ बहुत सारी अचीब चीज़े भी मुझे देखने के लिए मिलती है जैसे कि तुम अपने हस्बन को मुझे से मिलवाना चाहती हो कैथरिन फिर Chloe को उसके पैसे देती है और बोलती है कि और एक बार हम ट्राइ कर कर देखेंगे इसके बाद ये सब हम खतम कर देंगे रात में भी डिवीड जब घर पर होता है तो अपने स्टूडेंट के साथ हस हस कर बाते करता है जो कैथरिन को पसंद नहीं आथा कैथरिन के बेटे माइकल से उसकी कल्फरेंट स्काइप पर ही ब्रेक अप कर रही है कैथरिन वहाँ से गुजर रही थी तब वो देखने सुनने लग जाती है उसका बेटा उस पर बहुत चीट जाता है Catherine फिर डेविड के पास आती है वो कहती है कि Michael को लेकर वो बहुत ही परिशान है Michael पहले डिस्टब रहता था इसलिए उसे थेरेपिस्ट के पास भी वो भेशते हैं David कहता है कि तुम वरी मत करो Michael के डॉक्टर से मेरी बात हुई थी वो सब कुछ अब सही कर रहा है Catherine का टेंशन दूर करने के लिए David उसे ड्रिंग ओफर करता है Catherine कहती है कि मेरा सर दुकरा है पर David उसे इंसिस्ट करता है David हमारा बहुत ही चार्मिंग इंटिमेडेटिंग और हैंडसम कैरेक्टर है Catherine भी शर्मा कर ये ड्रिंग उसे ले लेती है ये दोनों एक दूसरे के पास आते है इन दोनों की रिलेशनशीफ पहले जिसी थी वैसे अब नहीं रही है David को इस बात को लेकर बुरा रगता है वैता है कि हम दोनों ने एक दूसरे से इतनी दूरिया क्यों बना ली हम एक दूसरे को एरपोर्ट से पिक अप करते थे हमेशा एक साथ ही रहते थे हम दोनों में इतना डिस्टंस कैसे आ गया Catherine कहती है कि मुझे पता नहीं हम ज़रा बीजी हो गए यह दोनों यहां भी एक दूसरे से डिस्टंस बनाते है डेविड को बहुत काम है तो Catherine के साथ वो आज रात इंडिमेट नहीं हो सकता नेक सुबा Catherine देखती है तब उसका बेटा Michael सिर्फ अपने फादर से ही बात करता है उसका बेक अपने फादर को ही इसके बारे में बताता है Catherine को लगता है कि शायद डेविड पर वो ऐसे ही शक कर रहे थे वो फिर से Chloe को मिलती है वो कहती है कि तो मैं फिर से डेविड को अप्रोच करने कोई भी ज़रूरत नहीं है मेरे लाइब में थोड़े प्रॉलम चल रहे थे इसलिए मुझे लग रहा था कि डेविड को कोई अफेर होगा पर यहाँ Chloe कहती है कि मने अल्रेडी डेविड को अप्रोच किया तब क्या क्या हुआ यह सब उसे बताने लग जाती है वो खेती है कि जब मैं डेविड के पास गए तब उसने मुझे सैंड्वीचेस वगरा ओफर किया हम दोने एक दुसरे से बात करने लग गए उसके म्यूजिक के बारे में डेविड ने मुझे बताया वो पहले हिसिटन्ट था पर उसने मुझे पूछा क्या वो मुझे किस कर सकता है हम दोने एक दुसरे के जब पास आये तब उसने मुझे मना कर दिया उसने कहा कि वो married है फिर उसने पूछा कि क्या हम किसी ऐसी जगह पर जा सकते है जहां में कोई भी नहीं देखेगा उसके बाद Chloe उसे गार्डन में लेकर गए वहाग गरीन हाउस था चाह अंदर हो गए वही जाकर वह एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो गए ये सब जब Catherine सुनती है तब Chloe पर बहुत ही वो नाराज हो जाती है वो गहती है कि मैंने तुमें उससे सिर्फ बात करने के लिए कहा था ये सब चीज़े करने के लिए नहीं और वहाँ से चेड़ कर वो निकल जाती है Chloe उसे कहती है कि तुम जहाती क्या हो ये मुझे समझ में नहाता बाहर Catherine की गाड़ी पार्किंग में स्टक हो चुकी है Chloe अपने बाइसिकल से जा रही होती है पर रोड पर आई से जिससे वो गिर जाती है Catherine ने देखती है और Chloe को हेल्प करने के लिए वो इसे मलम पट्टी वगरा करती है वो फिर उसे Chloe से कहती है कि तुमारे हेल चेक अप और उसके रिजल्ट सब मुझे चाहिए Catherine अफ फिर से चाहती है कि Chloe डेविट को और एक बार अप्रोच करे डेविट अगर सचमझ में Catherine से पैर करता है तो फिर से वो Chloe के साथ नहीं रहेगा Chloe फिर अपने टेस्ट रिजल्ट लेकर Catherine के पास आती है यहाँ अपनी मदर से मिलने के लिए Michael भी आता है Chloe और Michael यह दोनों बात करने लग जाते है Chloe Michael से कहती है कि तुमारी नजर तुमारी मदर की तरह ही है Michael को यह सच नहीं लगता तो Chloe कहती है कि तुमारी आखे तुमारी मदर से मैस्ट नहीं करती है पर जिस तरह से तुम देखते हो एक स्टेर वो तुमारी मदर की तरह ही है यहाँ पर Chloe Michael से फ्लेट कर रही थी Chloe Catherine से मिलकर वहाँ से चली जाती है Michael भी Catherine के पास जबाता है तब यह उसे Chloe का मैसेज आता है इसमें Chloe ने लिखा है कि वो और डेविड एक होटेल में जा रहे है Catherine की friends बात कर रही थी कि उनकी एक friend का affair चल रहा है Catherine भी थोड़ा सा distance maintain कर रही है तब उने रगता है Catherine का भी चक कर चल रहा है अब एक Chloe का मैसेज Catherine को आया है तब Catherine वहाँ से चली जाती है उस होटेल रूम में पोच्छती है बेड वेकरा देखकर वो conclude करती है कि Chloe और डेविड एक दुसरे के साथ intimate हो चुके है Catherine जब Chloe से पोच्छती है तब Chloe सब details डेविड और वो किस तरह से इस होटेल तगाए यह सब उसे बताती है दूसरे से बहुत प्यार करते थे एक दूसरे की बिना कोई भी मूमेंट हम नहीं बिता दे थे Catherine Chloe से बुछती है क्या तुमने भी कभी यह फिल किया है Chloe कही थी कि हाँ Catherine को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगती है Chloe उसे जरा समालती है उसके पास आकर उसे डारेक्ली किस कर लेती है Catherine को यह सही नहीं लगता और वहाँ से चली जाती है रात में Michael का performance था Catherine और डेविड दोनों आये हुए है पर एक दूसरे से वो दूर बेटते है बात में डेविड Catherine के पास आता है और उसके हाथ को किस करता है इस्टब होकर रात में Chloe के पास आती है यह दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाती है Catherine Chloe को बैसे देती है और वो फिर से Chloe से नहीं मिलने वाली मूवी के फर्स में जो हैरिपिन Chloe Catherine को देना चाती थी वो फिर से निकालती है वो Catherine को कहती है कि यह मेरी ही हरिपिन है मेरी मदर ने मुझे दी थी जब हम पहली बार मिले थे तब है हरिपिन में तुमें देना चाती थी Chloe फिर से Catherine से मिलना चाती है पर Catherine को भी प्रॉमिस नहीं करती है यह तोनों Catherine की घर के बाहर ही एक कैब में थे Chloe ने Catherine का घर देख लिया है Catherine जब घर में इंटर करती है तो David कहता है कि वो कौन है डेविड को लगता है कि Catherine का किसी के साथ अफेर चल रहा है वो बुच्ता है कि क्या तुम उससे प्यार करती है Catherine कहती है कि इस से क्या फ़र्क पड़ेगा डेविड कहता है कि पूरी रात तुम घर से बाहर थी कैतरीन कहती है कि तुम्हारी तरह में सिक्रेटिव नहीं रह सकती जो भी लड़की तुम्हें मिलती है उससे तुम फ्लर्ट करने लग जाते हो पता नहीं क्या क्या करते हो ये दोनों बहुत चकटते है नेक सुबा हम देखते कि कैतरीन जब अपने क्लिनक पर है तब उसे क्लोई का एक इमेल आया है इस इमेल में जब क्लोई और कैतरीन इंटिमेट होए थे इसके एक फोटो है थोड़ी दर में क्लोई कैतरीन से मिलने के लिए आती है उसके लिए फूल भी लाती है Chloe Catherine से कहती है कि हम दोनों में जो हैं यह बहुत ही यूनिक है Chloe के मन में Catherine को लेकर सरा feelings आ चुकी है वो Catherine के साथ एक relationship बनाना चाहती है Catherine कहती है कि कल रात अच्छी थी पर वो एक ही बार का था हम फिर से कभी भी एक दूसरे से नहीं मिलेंगे Catherine को लगता है कि Chloe उसे शायद blackmail कर रही है Chloe को बहुत सारे पैसे देती है और वहाँ से जाने के लिए कहती है Chloe को बहुत ही hurtful महसूस होता है इसके बाद next scene में हम देखते है Chloe directly Michael के पास आई हुई है माइकल से उसने बात की थी और माइकल की music taste के बारे में भी उसे पता है माइकल को जो artist पसन है इस artist की वो CD लाती है माइकल Chloe को देखकर surprise होता है ये दोनों एक दुसरे से सही से बात करते है माइकल घर आकर ये songs लगाता है जब Catherine ये सुनती है तब उसे लगता है कि Chloe घर पर है क्योंकि उसे Chloe के songs के बारे में पता था वो disturb होकर सब जगा पर Chloe को डुनती है इसके बाद Chloe का उसे call आता है Chloe उसे कहती है तुमारे husband का मुझे फिर से call आया था आज वो मुझे इन लिमेट नहीं होना चाहता था उसे emotional support की ज़रूरत थी उसने मुझे कहा कि जब वो मेरे साथ होता है तब उसे लगता है कि तुम पर वो cheat कर रहा है कैथरिन को याजिब लगता है Chloe को रात में एक जगा पर वो बुलाती है रात में कैथरिन कैफे में जाकर वेट कर रही है यह हम देखते हैं कि उसने डेविड को भी बुलाया था वो डेविड को कहती है कि हम दोनों को एक दूसरे से honest रहना चाहिए जो भी हमने किया है हमें admit कर लेना चाहिए वो फिर डेविड से बुछती है कि तुमने flight means कर दी थी उसके बारे में मुझे बताओ डेविड कहता है कि ठीक है मैंने तुमसे जूट कहा था मेरा retirement एक-एक साल आगे आता रहता है उसे retire होना अच्छा नहीं लगता अपने काम से वो पैयर करता है उसे काम करना अच्छा लगता है वो कहता है कि मुझे बड़े पसंद नहीं है इसलिए मैंने जान बुझ कर flight मिस करती थी उसके बाद मेरे student के साथ मैं ड्रिंक करने के लिए गया था वो यहाँ clear करता है कि मैं सिर्फ ड्रिंक करने के लिए गया था मैं और मेरे student के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था जैसा तुम सोच रही हो यह सब वो Catherine को explain ही कर रहा था तब ही Chloe वहाँ आ गए Chloe ने डेविड को जब notice किया तब वहाँ से वो जली गए डेविड Catherine से बुझता है कि वो कौन थी डेविड को Chloe के बारे में कुछ भी पता नहीं है Catherine realize करती है कि डेविड के बारे में Chloe सब को जूट कह रही थी Catherine अब confess करती है वो कहती है कि मेरा जो affair था वो खतम हो चुका है मैंने जो भी किया वो unexpected था वो अज सब कुछ मैंने अब खतम कर दिया है डेविड इस पर बहुत ही नाराज होता है वो खता है कैसे कैसे तुम कर सकती हो मैंने हमेशा तुमसे प्यार किया है तुम्हें क्या लगता है मुझे कोई chances नहीं मिले पर मैंने अपने आप पर काबू रखा था तुमने मुझे मेरे काम से बुला लिया और ज्यादा कुछ मुझे बता भी नहीं रही हो गुसा होकर वहाँ से जाने लगता है कैथरिन उसके पीछे पीछे आती है कैथरिन ने जो भी सब किया था लोईन ने उसे पैसे दिये थे डेविड से मिलने के लिए ये सब चीज़े वो डेविड को समझाती है वो फिर अपने आपको एक्स्प्लेन करती है वो गहती है कि जैसे जैसे तुमारी एज बढ़ती जा रही है वैसे तुम और भी ब्यूटिफुल होते जाते हो तुमारे सामने मैं थोड़ी भी ब्यूटिफुल नहीं दिखती ये सब सोचकर कैथरीन को बहुत ही बुरा लगता है इन दोनों में कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रही तो कैथरीन कहती है कि ये मेरी इगल थी है जब उसकी प्रेइनेंस हुए तब उसे लगा कि वो अब ब्यूटिफुल नहीं रही वो डेविड से अपना डिस्टन्स बनाने लग गए और वहाँ से सब कुछ गलत होने लग गया मूवी में हमने देखा है कि डेविड जब कैथरीन का लोशन स्मेल करता है तब उसने पहली बार ही स्मेल किया है यहाँ कैथरीन को पता चल जाना चाहिए था कि डेविड और क्लोई के बिज में कुछ भी नहीं है पर वो मानने के लिए रेडी नहीं थी डेविड कैथरीन को समझ लेता है उसे वो माफ कर देता है इसके बाद रात में हम देखते है कि Chloe Catherine के घर के बाहर आ जाती है Michael उसे दिखता है और ये दोनों बात करने लगते है Michael उसे अपना घर दिखाता है Chloe फिर उसके साथ intimate हो जाती है उसे कहती है कि तुम्हारी मदेर के रूम में हम चलते है जब रात में Catherine घर पर बोचती है तो उसे शौक लगता है वो Michael को रूम से बाहर निकाल देती है Catherine बहुत ही गुसा है Chloe को घर से बाहर निकल जाने के लिए कहती है Chloe कहती है कि तुम मुझे पैसे देखकर भगा नहीं सकती है हम दोनों में जो है यह बहुत ही यूनिक है Chloe ज़रा confused भी है वो एक अच्छे लड़के को डेट करना चाहती है Michael उसकी dating life के लिए एक अच्छा लड़का हो सकता है मुवी के first में हमने देखा था Chloe वास्रूम में रो रही थी उसने बाहर आकर कहा कि आदमी बहुत ही घटिया होते है वो पहले ही हर्ट हो चुकी थी Catherine ने उसे ज़रा sympathy दी Catherine को लेकर उसमें feelings develop हो गए Chloe को Michael Catherine की तरह ही लगता है तो कहती कि मुझे उसे date करना है Catherine उसे समझाने की कोशिश करती है कि तुम जो भी कर रही हो यह बहुत ही गलत है वो गहती है कि हमारे बीच जो भी हुआ वो ठीक है पर मेरे husband से ही मैं बैर करती हूँ Chloe कुछ भी सुनने के लिए ready नहीं है उसे समझ में ने आ रहा कि वो क्या करेगी Catherine ने Michael को रूम से बाहर निकाल दिया था वो अंदर आने के कोशिश कर रहा था पर आ नहीं पा रहा वो बैक डोर से Chloe और Catherine के पास पहुचता है Chloe बहुत ही डिस्टब हो चुकी है उसकी हेरपीन वो निकालती है एक शार्प आपजेक्ट है Catherine के गले पर उसने लगाया हुआ है अचानक से माइकल वहाँ पहुच जाता है और Catherine Chloe को धक्का देती है इस धक्की की वज़े से Chloe खिड़की से बाहर गिरने वाली है वो अगर चाहती तो अपने आपको समाल सकती थी पर वो रिलाइज करती है Catherine उसकी कभी भी भी नहीं हो सकती वो फिर हाथ छोड़ देती है और नीचे गीर कर मर जाती है मूवी के लास्ट सीन में हम देखते है Catherine ने जो हेरिपिन पहनी है एक Chloe की है Chloe की हमेशा से वीच थी कि Catherine उसकी हेरिपिन पहने Catherine ने पूरी की है Catherine ने भी इसकी रिस्पेक की है और वो हमेशा हेरिपिन अपने हेरिपिन पर लगा दिये यही मूवी एंड होती है आज का वीडियो हम यहीं खतम करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल न अडूशन आइकों दावने मत भूले फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब ते के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये